हाँ जी स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग? अ, देखो वीडियोस बनाने के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी जैसे eleven thirty three P M हो रहा है, तो प्रॉब्लम ये है कि थोड़ा सा कमेंट्स नहीं आते हैं, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें आपके पास है, एक वीडियोस बनाने में बहुत टाइम लगते हैं आपके पास, ठीक है। तो आज के टॉपिक आपके पास है कि कोई भी एग्ज़ाम को कैसे प्रिपेयर करोगे और कैसे आप उसको लिखोगे, ठीक है। देखो प्रिपरेशन एंड उसको लिखना डिफरेंट दोनों आपके पास थिंग्स है। तो सबसे पहले as a student, as a student आपको क्या करना चाहिए कि ऐसे एक टाइम टेबल बना लो, बिकॉज आपको तो कोई काम नहीं आपके पास होता है मैक्सिमम विल बी, ठीक है, आपको पढ़ाई पे ही फोकस करना है। तो ऐसे आपका एक टाइम टेबल बना लो जिसके थ्रू रफली आपको टेंशन नहीं रहे कि सपोज यूनिट वन में फर्स्ट टॉपिक है ना, फिर आपके पास यूनिट वन में पर्टिकुलर टाइम है सेकंड टॉपिक, एंड आपके पास पूरा इस टाइप का टाइम टेबल बना लो जितने भी आपके पास टाइम बचा हुआ है, फोर फाइव डेज जितने भी आपके पास है, ठीक है। नेक्स्ट विल भी आपके पास क्या है, ऑलवेज कीप पॉजिटिव। नेक्स्ट आपके पास क्या है, this is important, no रट्टा ओनली कॉन्सेप्ट, ठीक है। आपको कोई भी रट्टा लगाने की ज़रूरत नहीं है, चीज़ों को कनेक्ट करना है और चीज़ों को आपके पास है ना, आपके पास याद नहीं करना है, क्योंकि याद आज करोगे कल भूल जाओगे आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट विल भी आपके पास क्या है कि देखो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट कि कोई भी टॉपिक्स आप पढ़ रहे हो, लेट सपोज आपका यूनिट वन है, यूनिट वन में आपके पास बेसिकली फोर या फाइव टॉपिक्स है, तो क्या आपके पास है, देखो सारे टॉपिक्स तो पढ़ो, but which topic has a higher priority, कौन सा टॉपिक ज़्यादा आपके पास इंपॉर्टेंट है या फिर कौन सा टॉपिक प्रीवियस ईयर्स में आए हैं, वो आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। या फिर सम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उसके थ्रू आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, ठीक है। तो definitely previous year questions help आपको देगा। नेक्स्ट फोर्थ एंड सिक्स आपके पास क्या है, आपस में कनेक्टेड है। देखो प्रॉब्लम ये है कि जब आप कोई भी टॉपिक्स पढ़ते हो ना, ठीक है, तो उसमें कितने कंटेंट पढ़ना है आपको, क्या ना, आपके पास कोई भी टॉपिक आपके पास हो तो आपको उसमें क्या-क्या पॉइंट्स पढ़ने हैं, क्या उसका डेफिनेशंस पढ़ना है, क्या उसका आपके पास डायग्राम पढ़ना है, क्या उसका एडवांटेज है, क्या आपके पास डिसएडवांटेज है, क्या लिमिटेशंस आपके पास है। तो डेफिनेटली आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास नोट्स हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, ठीक है। नोट्स आपके पास हंड्रेड परसेंट होना चाहिए और वो नोट्स आप, वो आप नोट्स कोई भी आपके पास बट कहीं से भी देख सकते हो आपके पास, बट यही होना चाहिए कि वो नोट्स में सारे टॉपिक्स इन्वॉल्व होना चाहिए। उसके लिए आप अपने फैकल्टीज़ या सीनियर के भी सपोर्ट आप ले सकते हो आपके पास। तो this is the very very important कि कई बार ऐसे भी होगा कि भाई इस टॉपिक में आपने ये लिखा तो है बट पर्टिकुलर थिंग्स आपने मिस कर दिया, तो वहाँ पे आपको पता ही नहीं चीज़ें आपके पास होगा। तो जो भी टॉपिक्स आप पढ़ रहे हो तो एक आपके पास नोट्स डेफिनेटली हर टॉपिक्स का आपके पास होना चाहिए। मेरे अकॉर्डिंग अगर नोट्स आपका हैंड रिटन या प्रिंटेड हो तो बेटर आपके पास होता है, ठीक है। हैंड रिटन मतलब आपका खुद का नोट्स आपके पास।
नेक्स्ट डेफिनेटली आपको टाइम मैनेजमेंट के लिए हमने एक टाइम टेबल टाइप का बनाया, वो सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेगी आपके पास, ठीक है। तो दिस इज आपके पास क्या है, बेस्ट वे से कोई भी आपके पास एग्जामिनेशन को प्रिपेयर कर सकते हो आपके पास। This is the some important points आपके पास, and this is the according to आपके पास में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके पास इमेजिनेशन स्किल्स। आप एक टॉपिक पढ़ रहे हो उसको भूल जा रहे हो भाई, उसको आपको कनेक्ट करना पड़ेगा आपके पास, ठीक है। तो may be some real time exam आपके पास एग्जाम्पल्स उसमें आपको देना पड़ेगा। तो आपके पास कंक्लूजन क्या है, कोई भी टॉपिक्स आप पढ़ रहे हो ना, ठीक है, तो उसको आप ट्राई करो इमेजिनेशन के थ्रू आप उसको समझो, याद करने की कोशिश मत करो आपके पास, और उसको रिवीजन थोड़ा प्रॉपरली आपके पास करो। और उस टॉपिक्स में क्या है ऑलरेडी हमने बता दिया कि क्या डेफिनेशंस लिखने हैं, क्या डायग्राम्स लिखने हैं, क्या एडवांटेज डिसएडवांटेज, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए आपके पास, ठीक है। और नेक्स्ट एक और पॉइंट है कि कोई भी टॉपिक्स आप पढ़ रहे हो ना, तो आप उसमें देखो क्या डायग्राम है या नहीं है आपके पास। डायग्राम है तो पहले आप उस पर उस पर आपको फोकस करना चाहिए। नेक्स्ट विल बी, अब आपने एग्जाम तो आपने पढ़ लिया, अब कैसे आप लिखोगे, this is the very very important, ठीक है। तो ऑलवेज ध्यान रखना कि कोई भी हम आपके पास एग्जामिनेशंस आप देते हो ना, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, this is the left page and this is the right page, ठीक है। तो लेफ्ट पेज में आपके पास ट्राई करना है, सम ऑफ द टिप्स मैं दे रहा हूँ, है ना, जिसके थ्रू आपका एग्जामिनेशंस में भी बेटर हो सकता है आपके पास। जहाँ पे टेन मार्क्स है तो हो सकता है आपके पास सब मार्क्स इससे इंक्रीज हो जाएगा। First point, always questions number centre में देना है। क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे, ठीक है, क्वेश्चन नंबर बहुत सारे स्टूडेंट आपके पास लेफ्ट में लिखते हैं, आप लिख सकते हो कोई नहीं, बट अकॉर्डिंग टू आपके पास में ही आप क्वेश्चन नंबर ऐसे देना चाहिए। और यहाँ पे एक पेन या पेंसिल से आपके पास अंडरलाइन कर दो इस टाइप का, questions number one, suppose first part this. उसके बाद आप यहाँ से स्टार्ट कीजिए, ठीक है, यहाँ से टॉपिक आपके पास स्टार्ट करो, ठीक है। जो आपके पास अबाउट्स कंप्यूटर में पूछा गया है तो आप कंप्यूटर्स लिख दो। उसके बाद यहाँ पे आप टॉपिक्स के बारे में लिखो। अगर डायग्राम पूछ रहा है तो ट्राई करो डायग्राम आपका लेफ्ट पोर्शंस में होना चाहिए एंड इस डायग्राम का explanation should be right hand portion, ठीक है, क्योंकि जब आपका एग्जामिनर देखेंगे तो वो आपका लेफ्ट में डायग्राम होगा, राइट में एक्सप्लेनेशन होगा, तो वो पॉजिटिव चीज़ आपके पास होती है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास कोई भी अगर डायग्राम बनाते हो ना आप, तो वो डायग्राम लिखो कि, कि ये डायग्राम किसका है, अबाउट दैट डायग्राम, और डायग्राम आप ट्राई करो पेंसिल से बनाने के लिए आपके पास, क्योंकि मैक्सिमम जो एक क्वेश्चंस में अगर डायग्राम आपको मिल जाएँगे ना, तो आपको अगर वो एक्सप्लेन करते हो तो थोड़ा सा पॉजिटिव ज़्यादा आपके पास होता है, ठीक है, उसमें नंबर कटने के चांसेस कम होते हैं। आपके पास डायग्राम नहीं है तो जो जो उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है आप उसको लिख सकते हो आपके पास, ठीक है। तो यहाँ पे हम आपके पास डिस्कस वही कर रहे हैं कि इसमें भी आपको पता होना चाहिए कि टू आवर्स या थ्री आवर्स के एग्जाम है तो कितने क्वेश्चंस है, कितने टाइम लगाना चाहिए, तो time management will be again important points. Next will be, देखो कोई भी आपके पास क्वेश्चंस नंबर या आंसर लिखते हो ना, तो आप जैसे आपके पास न्यूमेरिकल है, ठीक है, या फिर आपके पास मेन मेन पॉइंट्स है, उसको हाईलाइट जरूर करोगे आपके पास, ठीक है। या फिर जब लास्ट में वो आंसर आया, जैसे कोई भी मैथमेटिक्स का, तो आंसर एक्स की वैल्यू 15, तो ऐसे आप लिखोगे ना, this is the final answer आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट हमने क्या बोला है कि mention the given data and formula. Yes, कोई मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है तो आप डेफिनेटली फार्मूला मेंशन करोगे। कई सारे स्टूडेंट ये कहते हैं कि भाई आपके पास जैसे A square minus B square है, तो आप, आप बताओ यहाँ पे कि भाई ए प्लस बी और आपके पास ए माइनस बी होता है। कोई आपके पास मैट्रिक्स का फॉर्मूला आपने यूज किया तो वो भी सारे कॉन्सेप्ट आपको वहाँ पे कॉन्सेप्ट नहीं फॉर्मूलेज लिखना ज़रूरी होता है आपके पास, ठीक है। Next will be this is the important. बहुत सारे ऐसे थ्योरी क्वेश्चंस होते हैं ना, आप पैराग्राफ में लिखते हो, नंबर नहीं मिलेंगे आपको, बिल्कुल नहीं मिलेंगे आपके पास। तो आप यूज करो बुलेट पॉइंट्स, ठीक है, यानी पैराग्राफ में आपको यूज नहीं करना है, आपको पॉइंट्स में लिखना है, ठीक है। This is the first point, second point, third point and fourth points, ठीक है। आप मेन मेन पॉइंट्स को यहाँ पे ब्लैक पेन से क्या करो, हाईलाइट कर दो आपके पास, ठीक है। This is called as a bullet points, ठीक है। बुलेट्स मतलब ये सारी चीज़ों का आपको हाईलाइट भी करने आना चाहिए आपके पास, ठीक है। <clears throat> Next will be underlining the keywords. Yes, definitely आपके पास अगर कोई पूछता है आपके पास व्हाट इज़ द कंप्यूटर, तो आप, आपके पास क्या डेफिनेशन होगा, ठीक है। It, it takes the input, ठीक है, and process the data and generate the outputs. तो इनपुट पे क्या है, आप यहाँ पे अंडरलाइन कीजिए, है ना। प्रोसेस पे आपके पास क्या करना होगा, अंडरलाइन करना होगा, एंड आउटपुट पे भी आपको अंडरलाइन करना पड़ेगा, ठीक है। Next will be this is the important factor, handwriting, ठीक है। तो जिसकी भी हैंड राइटिंग अच्छी है तो उसके लिए पॉजिटिव, जिसके लिए अच्छी नहीं है तो आप स्लोली स्लोली लिखो, जिसके थ्रू सामने वालों को चीज़ें क्लियर हो। और जिसकी हैंड राइटिंग आपके पास बेटर नहीं है तो ट्राई करो कि प्रेजेंटेशंस आपका बेटर हो, डायग्राम आप अच्छे बनाओ, उसमें पॉइंट्स अच्छे तरीके से आपके पास लिखो। तो ये सारे पॉइंट्स आप, क्योंकि मैंने बता तो दिया बट थोड़ा सा डिफ़िकल्ट तो आपके पास नहीं होना चाहिए आपके पास इम्प्लीमेंटेशंस में, बट आपको ट्राई करना पड़ेगा आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट में बता रहा हूँ, कई सारे बच्चे ये पूछते हैं सर हमारे पास फोर मार्क्स का क्वेश्चन है, टू मार्क्स का क्वेश्चन है, है ना, एट मार्क्स का क्वेश्चन है, कितने पेजेज आपके पास फिल किया जाए, ठीक है। तो ऑलवेज आपके पास एक मैं ट्रिक बताता हूँ, अगर आपका टू मार्क्स का आपके पास क्वेश्चन है, अगर मैथ देखो मैथमेटिकल है तो इसमें कोई स्टेप्स की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। नॉर्मली आपके पास मैथमेटिकल भी हो तो आप स्टेप्स लिख सकते हो, ठीक है, step one, step two, step three, but इसमें डेफिनेटली, अ, मतलब थ्योरी से कम ही पॉइंट आपके पास होंगे। तो मैथमेटिकली की हम बात नहीं करें, अगर हमारे पास थ्योरी क्वेश्चंस हो उसमें अगर टू मार्क्स है तो डेफिनेटली आप ट्राई करो कि आपके पास है ना, दिस इज द आपके पास, अ, लेफ्ट एंड राइट, या फिर आगे पीछे ट्राई करो कि एक पेजेस फिल करने के लिए आप ट्राई करो, ठीक है। डायग्राम है तो डायग्राम दे दो आपके पास, भाई दो मार्क्स में अगर कोई डायग्राम है तो डायग्राम लिख सकते हो आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट ये है कि अगर वही चीज़ आपके पास फोर या फाइव मार्क्स में पूछे जाते हैं, ठीक है, कॉन्सेप्ट देखो, कोई भी अगर आपका प्रॉब्लम स्टेटमेंट गिवन है ना, फोर फाइव मार्क्स में पूछे जाते हैं, तो अगर उसमें डायग्राम है तो वन पेज तो डेफिनेटली क्या हो जाएगा, डायग्राम में आपके पास चला जाएगा। वन पेज का मतलब ये है कि आगे पीछे दोनों, ठीक है, लेफ्ट राइट में आपके पास लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो फोर फाइव मार्क्स हो तो डेफिनेटली आपके पास मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है, कि आगे पीछे आपके पास है ना तीन पेजेस फिल करना चाहिए आपको, आगे पीछे आपके पास, ठीक है, अगर थ्योरेटिकली है तो, क्योंकि एक पेज मैं डायग्राम आपके पास एज्यूम करता हूँ, अगर नहीं भी है तो उससे रिलेटेड सम एडवांटेज, सम आपके पास आपके पास डिसएडवांटेज, ऐसे पॉइंट्स आपको लिखने पड़ेंगे, ठीक है। अगर टेन मार्क्स का होता है तो आप है ना, आप यहाँ पे फोर पेजेस या फाइव पेजेस लिख सकते हो आपके पास, ठीक है। तो मतलब फोर पेजेस आगे पीछे, टेन मार्क्स की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो डिपेंड करता है आपके पास यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशंस में टेन होते हैं, फोर फाइव में आपके पास आगे पीछे में भी चार पाँच पेजेस इतना लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आगे पीछे सिक्स पेजेस होता है, बट चार पाँच में भी चलेगा आपके पास अगर डायग्राम्स नहीं है तो, ठीक है। नेक्स्ट अगर टेन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको डेफिनेटली है ना, देखो रूल यही आपके पास होता है कि जितने मार्क्स होते हैं ना उतने पेज फिल करो, ये रूल आपके पास नॉर्मली कहते हैं आपके पास लोग, ठीक है। बट ऐसा नहीं होता, आपके पास एक दो पेजेस लेस भी भरोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट वो चीज़ें रिलेवेंट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। हमने ट्राई किया आपके पास कोई भी टॉपिक को बेस्ट वे से प्रिपेयर करो, उसको आपके पास लिखो और है ना, best of luck, thank you so much, ठीक है। और थोड़ा वीडियोस पे कमेंट्स किया करो आप लोग, ठीक है।